हिमाचल प्रदेश में शिक्षा विभाग के तहस सेवाइं दे रहे जलवाहक नियमित होने की रहा देख रहे हैं पिछले 16 सालों से जलवाहक नैतिक नियमिती करण को लेकर विभागों, विधाईकों और मुख्यमुत्री के पास गुहार लगा रहे हैं लेकिन सरकार कोई भी हो, इनकी अभी तक सुनवाई नहीं हुई है वहियाद सुकु सरकार से एक उमीद बंदी है बुधवार को प्रदेश पर से जलवाहक मुख्यमुत्रे सुक्विंदर सिंग सुकु से मिले और नियमित करने की गुहार लगाई हिमाचल जलवाहक कलियान संग के मुखह सलवाकर कलियान सिंग ने कहा कि जलवाहक 11 साल कि निरुदारित अवधी पूरी करने के बावजुद भी 16 साल बाद भी नीमित नहीं हो पा रहे हैं जला उपने देश्यक कार्याले के चक्र काटने पड़ रहे हैं अन्यवी भागों से भी रिक्तपद नहीं मिल रहे हैं बहुत से करमचारी तो एक दो साल बाद ही रिटायर हो रही है और कुछ तो दैनिक भूगी ही रिटायर हो रहे हैं जलवाहक करमचारी अपनी मांग को ले लगा है उसे भी वरिष्टता में जोड़ा जाए ताकि हमारे सभी कर्मचारीं को पेंशन का लाभ मिल सके वहीं चलवाक हुसेन का कहना है कि वे 2013 से अपनी सेवाइं दे रहे हैं लेकिन अभी तक नियमत नहीं किये गए हैं इसको लेकर मुख्यमंतरी सुक्विंदर सिंग सु चार किया जाएगा तेरा से लगा हूँ लेकिन जिला चंबा में जो है वो 2007 से जो बंदे हैं वो अभी तक रेगलूर नहीं हुए है और मेरी आशा है सीम साब से आध बात हुई कि जो 2007 से लेकर रेगलूर नहीं हुए है 31 मार्च 2012 तक साथियों ने हमारा 11 वर्ष का करियकाल पूरा कर लिया है और हमारी सरकार से पूरी उमीद है कि जिन अंशकालीन जलवाकों ने 11 साल का करियकाल पूरा कर लिया है उन्हें सरकार 31 मार्च तक नीमत करेगी पहले आदर भिभाग में बेजा जाता है और बाकि डिश्टिकों में जैसे मंढी कांगडा में वहाँ पे स्वास्थी भिभाग ने लिया है और जिला चंबा में उसी तरज पर आज भी पांचवीं पास जो है वो शिक्षा विभाग में लिए जाएं ताकि जो हमारी ये 200-250 का आंकड़ा जो है रेगलूर होने को तियार हुआ है ये तभी पूरा हो सकता है जब सरकार हमें आदर डिपार्टमिर में भेजेगी या जहां हम लगे हैं वही निमत करेगी तभी हम ये सारे कारी कारेणी को लेकर यहां मुखे मंतरी जी से मिलने आये थे अपनी मांगों को लेकर तो सबसे पहले हम मीडिया का बहुत बहुत धन्यवार करते हैं कि वो समय समय पर हमारी मांगों को सरकार तक पहुंचाते रहे हैं तो हमारी मांग ये है कि हम जैसे हमारे निमती कर का तो लाब मिली नहीं रहा है बलकि 16-16 साल के करमचारी आभी भी हमारे साथ यहां खड़े हैं तो वो 16 साल के बाद भी नियमित नहीं हो पा रहे हैं तो इस मांग को लेकर हम मुखे मंतरी जी से मिलने आये थे तो हमारी मांग दी कि हम एक तो जहान लगे हुए हैं जहां पर भी कारे रहते हैं हमने सरकार को बिकल्प दिया है कि जहान लगे हैं वहीं पर हमें नियमित किया जाए अगर सरकार के पास इस से अच्छा कोई बिकल्प और होता है तो आम त्यार हैं उनके फैसले को भी मंजूर हैं हमें और हम सरकार से निवेदन करते हैं कि सरकार तत्काल जो है सकत अदेश बिवाग को जारी करके हमें सब हमें नियाए दिलाएं और जैसे के हमने मुख्यमंतरी जी से बात रखी कि प्रदेश में पसुपक्सी जानवरों के लिए भी कानून की बिवस्ता नहीं गई है मगर हम जलवाकों के लिए कोई कानून की बिवस्ता नहीं है क्योंकि 11 साल की अबदी होने के बावजूद भी 16-16 साल लग रहे हैं तो हमें नहीं लगता कि हम आजाद देश या प्रदेश के बासी हैं तो हमारी बिनमर प्रातना है सरकार से के हमारी मांगों को लेकर शक्रिये जो है दिखाएं मुख्य मंत्री जी ने अस्वासन दी आया के जल्द ही आपकी मांगों को लेकर हम मंथन कर रहे हैं और जल्द ही आपको तफ़ा देंगे अगर हम मुख्या मुख्या दो जिला हैं जो बहुत ही पिछड़े हैं चमबा और सिरमोर यहां पे जो हैं जो लोग हैं वो 11 साल की अब्दी पूरी कर चुके हैं जो किसी के 14 साल हुए हैं किसी के 16 साल हुए हैं कोई 11 साल हुए हैं तो इस ऐसे दो जिलों के ही मिलाएं